सो हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का एक कमाल की और फ्रेश वीडियो में। दोस्तों अगर आप लोग भी भाई न्यू है, begginer है और आपके हाथ में आ गया है dslr और आप लोग चाहते हो कि भाई पोर्ट्रेट में जो है वो फोटो या फिर वीडियोस मैं शूट कर पाऊँ जिसमें जो है पीछे में बैकग्राउंड में ब्लर इफेक्ट काफ़ी अच्छा आ जाए, तो वो किस तरीके से आ सकता है और काफ़ी ही सिंपल वे का यूज़ करके, उतना मैनुअल मोड्स वगैरह को आप लोगों को नहीं करना है, सिंपल वे और सिंपल तरीका आप लोगों को बताने वाला हूँ इस वीडियो में कि किस तरीके से जो है आप लोग बैकग्राउंड को ब्लर कर सकते हैं इमेज में काफ़ी आसानी से। तो चलिए कर लेते हैं वीडियो को शुरू।
सो गाइस, सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं भाई, अपने dslr को जो है वो ऑन कर लेते हैं यहाँ से। तो हमने dslr को ऑन कर लिया और यहाँ पर हम लोगों का कोई सा भी मोड पर हो, बट हम लोगों को क्या करना है, एवी पर लाना है। तो यहाँ पर मैंने एवी पर जो है वो ला दिया है, देख सकते हैं आप लोग यहाँ पे साफ देख सकते हैं अपर्चर प्रायोरिटी, और यहाँ पर मैंने ओके किया। और यहाँ पर आप लोगों को क्या करना है, 1855 वाला kit lens है तो 55 पर आप लोगों को पूरा जूम कर लेना है, ऑटो फोकस को ऑन कर लेना है और स्टेबलाइज़र को भी आप लोग चाहें तो ऑन कर सकते हैं अगर वीडियो शूट कर रहे हैं तो, ठीक है। उसके बाद आप लोगों को पूरा जूम, मतलब 55 पर पूरा जूम करके रखना है। और सबसे बड़ा चीज़ भाई कि आप जो है ऑब्जेक्ट जो है उसे थोड़ा नज़दीक रखें कैमरे के और पीछे में जो है थोड़ा स्पेस रखें ताकि बैकग्राउंड जो है वो काफ़ी अच्छा आए। तो यहाँ पर आप लोग फ़ोटो देख सकते हैं, जूम करके मैं दिखा रहा हूँ, और ये है रियल फ़ोटो भी कैसी आई है तो आप लोग बता सकते हैं। चलिए एक और शॉर्ट्स भी हम लोग ले लेते हैं। तो यहाँ पर हम लोगों ने इसे जो है हल्का सा भाई फोकस करने की कोशिश की है जूम करके, और जूम करके आप जितना जूम करेंगे और बैकग्राउंड में जितना स्पेस बचेगा उस हिसाब से जो ब्लर है वो काफ़ी अमेजिंग आएगा। तो ये चीज़ का आप लोगों को ध्यान रखना है। और इस तरीके से आप काफ़ी ही स्मूथली और काफ़ी ईजी तरीके से जो है बैकग्राउंड ब्लर के साथ में फ़ोटो या वीडियो जो है वो शूट कर सकते हैं काफ़ी इजी तरीके से। हालांकि अगर आप लोगों को मैनुअल मोड चलाना आता है तो उसमें आप और भी ज़्यादा जो है वो जो है ब्लर इफेक्ट ला सकते हैं, बट ये सिंपल तरीका है। पहली बार आपके हाथ में dslr आया है तो इस तरीके से आप काफ़ी ईजिली जो है ब्लर फ़ोटो कैप्चर कर पाएंगे और बहुत ही अच्छी फ़ोटो आती है ब्लर में। तो ये वीडियो आप लोगों को अगर थोड़ी सी भी इन्फॉर्मेटिव लगी तो इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है तो नीचे कमेंट सेक्शन में डेफिनेटली कीजिएगा। और बस एक चीज़ का ध्यान रखना है भाई कि अपने ऑब्जेक्ट पर फोकस करना, ऑब्जेक्ट को थोड़ा नज़दीक रखिएगा और पीछे का जो बैकग्राउंड है उसे थोड़ा सा यार दूर रखिएगा ताकि काफ़ी अच्छा ब्लर इफेक्ट मिल सके। मिलते हैं आपसे ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो में, जब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।